हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से हम आपके लिए बहुत बड़ी और अच्छी जॉब recruitment लेके आ रहे हैं और ये निकल के आ रही है इसरो की तरफ से। एक बहुत ही बड़ी और फेमस ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत सारों की ये ड्रीम जॉब भी रही है। यहाँ पे से एक साल की APPRENTICESHIP निकल के आ रही है। हर एक ब्रांच सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही एलिजिबल हैं। कोई एग्जाम, कोई फीस नहीं है, डायरेक्ट सिलेक्शन हो रहा है। ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 2021 में पास आउट हो रहे हैं तो आप यहाँ पे कम्प्लीटली एलिजिबल हैं। तो डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं, अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, फॉर्म को भरना कैसे है, इसकी लास्ट डेट क्या रहने वाली है, हर चीज़ को हम यहाँ प्रॉपर डिस्कस करेंगे, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है AD Singh and I welcome you all on my channel civil engineering destination and ISO certified channel. हम आपके लिए रेगुलर जॉब अपडेट्स लाते हैं, तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हैं और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकते हैं। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, फिर वो चाहे DFCCIL हो या कुछ भी हो, SSCJE हो या गेट हो, तो अनअकैडमी पे रोज़ रात के 9 बजे मैं आपको पर्सनली पढ़ाता हूँ। ये हमारी फ्री क्लास चलती है, इसका कोई रुपया पैसा नहीं लगता है, जहाँ पे मैं आपको प्रॉपर यहाँ पे टीच करता हूँ। अभी हम लोग SFD BMD कर रहे हैं सोम का, तो अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग एनरोल कर सकते हैं। इसके लिए आपको अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कर लेना है और मेरा कोड CED140 use करना है। बाकी वीडियो का डायरेक्ट लिंक, क्लास का डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। बात कर लेते हैं सीधे आज की जॉब recruitment के बारे में। तो बेसिकली ये निकल के आ रही है इसरो की तरफ से, ये आप देख सकते हो। ये आप देख सकते हो, ये इनका लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर है, यहाँ पे से recruitment निकल के आ रही है। बेसिकली एक ही इसरो का यूनिट है जो कि आपका केरला में है, लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर, ठीक है। तो यहाँ पे से आपके निकल के आ रही है और ये आपका, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे से जैसे मैंने आपको बताया, आपकी एक साल की APPRENTICESHIP निकल के आ रही है। ग्रेजुएट और डिप्लोमा वाले दोनों ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपकी जॉब लोकेशन केरला रहने वाली है, बट इसमें ऑल ओवर इंडिया आप लोग कहीं से भी फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे आपकी एक साल की APPRENTICESHIP रहेगी, जिसके दौरान आपको यहाँ पे प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाएगी। ट्रेनिंग के दौरान थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको स्टाइफन भी दिया जाएगा और फिर उसके बाद आपको हटा दिया जाएगा, आपको रेगुलर नहीं किया जाएगा। बट हाँ, अगर आप इसरो से अप्रेंटिस करते हैं तो इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा मिलते हैं। बहुत ही बड़ी और फेमस ऑर्गेनाइजेशन है। इसके बाद आप कहीं भी अपने लिए जॉब अच्छी खासी पा सकते हैं। कौन कौन अप्लाई कर सकता है? तो अगर यहाँ पे आपने अगर अपना डिप्लोमा या फिर बीटेक 2019, 20 या 21 में पास आउट किया है तो आप यहाँ पे कम्प्लीटली एलिजिबल हैं। 2021 की बात कर लें तो आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका होना चाहिए, आपके रिजल्ट आ चुके होने चाहिए, तभी 2021 वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, वरना वो नहीं कर सकते हैं। हाँ, अगर आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो गया है और अगर आपको अपने मार्क्स पता हैं तो आप अपना एक बोनाफाइड बनवा सकते हैं, उसको भी एज आ यहाँ पे मार्कशीट मान ली जाती है APPRENTICESHIP में, बट आपके पास होना चाहिए, आपके एग्जाम प्रॉपर कंप्लीट हो चुके होने चाहिए, ठीक है। तो ये बात खैर मैंने आपको बता दी है। इसका एक ऑनलाइन रहने वाला है, ये आपका सारा प्रोसीजर ऑनलाइन रहेगा। नंबर ऑफ सीट्स की बात कर लेते हैं तो मैकेनिकल के लिए 40 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए 7, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 8, इसी के अलावा केमिकल वालों के लिए 1 है, CS वालों के लिए 4 है और सिविल वालों के लिए 4 वैकेंसी निकल के आ रही है। कुल मिला के 73 वैकेंसी निकाली गई है ग्रेजुएट APPRENTICESHIP के लिए। अगर आपने BE BTech कर रखा है अपने ही ब्रांच में, सिविल, मैकेनिकल में या किसी में भी, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। स्टाइफन की बात कर ले तो यहाँ पे आपको 9,000 रुपये की स्टाइफन मिलेगी। स्टाइफन ठीक ठाक ही है, नॉर्मल है, बट कहीं ना कहीं जो आप लोग काम करोगे उस काम की ज़्यादा वैल्यू होगी, उस ट्रेनिंग की ज़्यादा वैल्यू होगी, वो जो नॉलेज होगा उसकी ज़्यादा वैल्यू होगी। पैसा इतना कुछ खास नहीं मिल रहा है। ड्यूरेशन यहाँ पे आपकी 1 साल रहेगी। लोकेशन यहाँ पे आपकी केरला रहने वाली है, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी है हमारी डिप्लोमा APPRENTICESHIP के लिए, ये हमारी टेक्निकल APPRENTICESHIP है। यहाँ पे सिविल के लिए 6 वैकेंसी है, मैकेनिकल के लिए 53, इलेक्ट्रिकल के लिए 7 वैकेंसी है और आप अपने हिसाब से देख सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 1 है, इसी के अलावा ऑटोमोबाइल के लिए भी 2 वैकेंसी है, CS वालों के लिए 5 वैकेंसी निकल के आ रही हैं। यहाँ पे आपको मंथली स्टाइफन 8,000 रुपये की मिलने वाली है। यहाँ पे भी आपका टाइम 1 साल रहेगा। लोकेशन अगेन इसकी केरला रहने वाली है, बट आप लोग ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी इसका फॉर्म भर सकते हो। मिनिमम क्वालिफिकेशन जैसे मैंने आपको बताया, आपको अपने ही ब्रांच में BE BTech या फिर 3 साल का डिप्लोमा होना चाहिए। आपका CGPA 6.84 से ज़्यादा होना चाहिए या फिर 65% से आपका CGPA ज़्यादा होना चाहिए। और अगर आप लोग डिप्लोमा वाले हैं तो यहाँ पे आपका 60% मार्क्स से ज़्यादा होना चाहिए। आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख लीजिएगा। एज लिमिट की बात कर लें तो हमारा APPRENTICESHIP रूल्स जो कि हमारा 18 से लेकर 24 साल चल रहा है, उसके बीच में यहाँ पे आपकी एज रहनी चाहिए। प्रोजेक्ट आपका ये 1 साल का रहेगा, 1 साल के बाद यहाँ पे आपको हटा दिया जाएगा। अगर आप फाइनल ईयर में हैं या फिर अगर आप लोग पहले भी APPRENTICESHIP कर चुके हैं या अगर 1 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है या फिर अभी ऑलरेडी कहीं वर्किंग में है तो APPRENTICESHIP आप नहीं कर सकते हैं, तो उस केस में आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हैं। ये सिर्फ और सिर्फ हमेशा हमेशा फ्रेशर्स ही कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपके जो आपको डायरेक्ट आपको यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा आपके मार्क्स के बेसिस पे, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अप्लाई कैसे करना है तो अप्लाई करने के लिए आपको MHRD NATS की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाना है, लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद फाइंड एस्टैब्लिशमेंट के सेक्शन में आपको Indian Space Research Organisation liquid propulsion system centre पूरा ये आपको जो लिखा हुआ ये वहाँ जाके डालना है और वहाँ पे जाके आपको डायरेक्ट क्लिक कर देना है। बस यही आपको करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। अगर आप लोग अप्लाई कर देते हो, शॉर्टलिस्ट होते हो तो ये आपको कॉल करेंगे, यानी कि आपकी मेल आईडी पे मेल आएगा। ये इनका प्रोसीजर रहने वाला है। बाकी इसकी हर एक चीज़ मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, ठीक है। इसके फॉर्म भरने की डेट स्टार्ट हो गई है 30 तारीख, यानी कि कल से। लास्ट डेट इसकी 20/7/2021 रखी गई है, तो एज सुन एज पॉसिबल यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए।
इसी के अलावा यहाँ पे जो आपकी शॉर्टलिस्ट होएगी वो 2/8 यानी कि 2 अगस्त तक आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कितनों का सिलेक्शन हुआ है। इसी के अलावा थोड़ी और यहाँ पे बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आपका सेकेंड या थर्ड वीक ऑफ अगस्त में हो जाएगा और उसी के बाद यहाँ पे आपकी APPRENTICESHIP भी चालू हो जाएगी। तो इसकी हर एक चीज़ मैंने आपको बता दी है। इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो। ये हमारी वेबसाइट है engineeringdestination.com। यहाँ पे आपको इसके गवर्नमेंट जॉब के सेक्शन में जाना है। जैसे ही आप जाते हो, मैंने आपके लिए इसे ऑलरेडी अपडेट कर दिया है, आप देख सकते हो isro recruitment. यहाँ पे जैसे ही आपको फॉर मोर इन्फो में क्लिक करना है, जैसे ही आप क्लिक करते हो आपके सामने पूरी नोटिफिकेशन खुल के आ जाएगी। यहाँ पे आपको प्रॉपर जाना है और प्रॉपर जाने के बाद जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप ये इसका वेबसाइट का लिंक, नोटिफिकेशन का लिंक और अप्लाई करना, तीनों का ही यहाँ पे जाके नोटिफिकेशन आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा मौका है, जो जो लोग चाहे जाके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। So thank you and God bless all of you. और इसके अलावा रात में हमारी क्लास चलेगी 9 बजे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे। जो जो लोग तैयारी कर रहे हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए तो वो आके ज्वाइन कर सकते हैं। हम प्रॉपर लेमैन भाषा में पढ़ाते हैं। अगर आप तैयारी कर रहे हो, आपको चीज़ें समझ में नहीं आती हैं तो अब बस आके एक क्लास अटेंड करिए। अगर आपको आगे से पसंद नहीं आती तो प्लीज़ मत आइएगा, बट हाँ एक बार आके मेरी क्लास अटेंड ज़रूर करिए, मेरे सबसे रिक्वेस्ट है। हम SFD BMD start कर रहे हैं, जिन जिनको पढ़ना है वो यहाँ पर आ सकते हैं, जिनको समझ में नहीं आता है वो यहाँ पे आ सकते हैं। कोई रुपया पैसा नहीं लग रहा है। इसके लिए आपको अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कर लेना, मेरा कोड CED140 use करना है और क्लास का डायरेक्ट लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और आपको मेरा कोड भी डाल देंगे, ठीक है। तो जो जो बच्चे चाहते हैं यहाँ पे आके हमारे साथ जुड़ सकते।